C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा तीन की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। सातवां पाठ, Samay Samay Ki Baat, पृष्ठ Sankhya पिचानवे। ये कहानी समय के गोलमाल की है। इस पृष्ठ पर सूरज, पक्षी, अंडे, चिड़िया, आम और बच्चों इत्यादि के चित्र हैं। आइए अब ये कहानी प्रारंभ करते हैं। जैसे ही सूरज डूबा, रिक्त स्थान सुमना जागी। क्या शानदार शाम रिक्त स्थान है। उसने दो घंटे रिक्त स्थान में तेजी से अपना चेहरा साफ किया और बाहर निकल पड़ी। वो पिछले कुछ महीनों रिक्त स्थान से अंडों को देख रही थी। वो चिड़िया के बच्चों के बाहर आने का इंतजार कर रही थी, पर पलक झपकने से पहले ही एक हफ्ते रिक्त स्थान में एक बिल्ली पेड़ पर कूदी। चिड़ियों की मां जोर से चिल्लाई और सुमना दौड़ी ताकि बिल्ली को भगा सके। जैसे ही बिल्ली कूदी, वो एक बड़े आम से टकराई। धम! दो दिन रिक्त स्थान में वो जमीन पर आ गिरा। ओहो, ये तो गलत हुआ। अभी तो ये पूरा पका भी नहीं था। इसे पककर मीठा फल होने में बस एक साल रिक्त स्थान और लगता। अचानक सुमना की बहन ने उसे बुलाया, क्या तुम्हें अभी तक भूख नहीं लगी? क्या तुम्हारे पेट की घड़ी बंद हो गई है? आओ रात के खाने रिक्त स्थान में गरम-गरम उपमा खाएं। पृष्ठ Sankhya छियानवे। है ना मजेदार? तुमने समझ लिया होगा कि कहानी में रंगीन शब्द गलत थे। ये रंगीन शब्द थे डूबा, शाम, घंटे, महीनों, हफ्ते, दिन, साल और रात के खाने। उनकी जगह दिए गए बॉक्स से सही शब्दों को चुनो और गलत शब्दों के आगे खाली जगह में भरो। ये शब्द हैं दिनों, उगा, सेकंड, सुबह, नाश्ते, पल, मिनट और हफ्ता।
इसमें कितना समय लगेगा? क्या तुमने किसी को स्वेटर बुनते हुए देखा है या किसी को कपड़ा बुनते हुए? कभी किसी कुम्हार से यह जानने की कोशिश करो कि एक बर्तन बनाने में कितना समय लगता है। यह भी बताओ कि तुम्हें नहाने में घंटों लगते हैं या कुछ मिनट। कहीं तुम्हें नहाए हुए साल तो नहीं गुजर गए? <laughs> उन अलग-अलग कामों के बारे में सोचो जिसमें अलग-अलग समय लगता है। तालिका को जितना लंबा बना सकते हो बनाओ। इस पृष्ठ पर बीच में एक दृश्य दिया गया है जिसमें एक कुम्हार को घड़ा बनाते हुए दिखाया गया है और इसी पृष्ठ के सबसे नीचे वाले भाग में एक महिला को स्वेटर बुनते हुए दर्शाया गया है। यहां पर तीन खाने दे रखे हैं। पहले में लिखा है मिनटों में होने वाला काम, दूसरे में लिखा है घंटों में होने वाला काम और तीसरे में लिखा है दिनों में होने वाला काम। पहला, मिनटों में होने वाला काम नहाना, घंटों में होने वाला काम कमीज की सिलाई, दिनों में होने वाला काम स्वेटर बुनना। दूसरा, मिनटों में होने वाला काम दूध उबालना, घंटों में होने वाला काम दही जमना, दिनों में होने वाला काम साड़ी बुनना, मिनटों में होने वाला काम रिक्त स्थान, घंटों में होने वाला काम एक दिन का स्कूल और दिनों में होने वाला काम केले का पकना। अब तुम कुछ ऐसे कामों को लिखो जो मिनटों में होने वाले काम हो, घंटों में होने वाले काम हो और दिनों में होने वाले काम हो। ऐसे ही तुम कुछ और कामों को स्वयं लिखो। पृष्ठ Sankhya सत्तानवे। ऐसे और काम सोचो, कुछ जल्दी होने वाले, कुछ धीरे-धीरे होने वाले, सेकंडों में होने वाले। मेरा पलक झपकना, मेरा चुटकी बजाना, मेरा दवाई निगलना, फल का पेड़ से नीचे गिरना। यहां पर एक चित्र दिखाया गया है जिसमें छह खाने हैं। चार खानों में बच्चों के चित्र हैं। पहले में बच्चा पलक झपकते हुए दिखाया गया है, दूसरे में बच्चा चुटकी बजा रहा है, तीसरे में बच्चा दवाई को निगल रहा है और चौथे खाने में बच्चे के सिर पर पेड़ से फल आकर गिर रहा है और दो खाने खाली हैं। इनमें आपको इसी तरह होने वाले कुछ कामों को लिखना है।
महीनों में होने वाले काम। गेहूँ की फ़सल का बढ़ना, बीज से बड़े पौधे तक, गर्मी से सर्दी का मौसम आना और छोटू का अपनी माँ के पेट से बाहर आना। इसी तरह तुम कुछ और ऐसे कामों को लिखो जो महीनों में होने वाले हों। यहाँ पर एक चित्र दिखाया गया है जिसमें एक औरत अपनी बेटी के साथ खड़ी है। इसी पृष्ठ के अंतिम भाग में कुछ लोगों को दिखाया गया है और एक व्यक्ति टॉयलेट के अंदर है और बाकी व्यक्ति उसे बाहर बुला रहे हैं। एक आदमी कहता है, ये काम तो मिनटों का होना चाहिए। पृष्ठ Sankhya अट्ठानवे। कितनी तालियाँ लपकने से पहले इस खेल को खेलो। हवा में पत्थर फेंको। इसे लपकने से पहले एक बार ताली बजाओ। अब लपकने से पहले दो बार ताली बजाओ। उसके बाद ताली और बढ़ाते जाओ। पत्थर को पकड़ने से पहले तुम कितनी बार ताली बजा सकते हो? इस पृष्ठ पर दो बच्चों का चित्र दिया गया है, जिसमें वो पत्थर को ऊपर उछालकर ताली बजा रहे हैं। ताथई, अलग तरह से बजाओ। दो बार ताली बजाओ और कहो एक दो। ताली बजाओ और बोलो एक दो एक दो एक दो, या कहो ताथई ताथई ताथई। अब अपना पैर भी ज़मीन पर पटको और बोलो बायां दायां बायां दायां बायां दायां। अब तीन ताल में ताली बजाओ। एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन। बोलो ताथई तत् ताथई तत् ताथई तत्। क्या तुम अपना पैर ऐसे पटक सकते हो? बायां दायां बायां बायां दायां बायां बायां दायां बायां। तुम में से कितने बच्चे ताली के साथ बोलते हुए पैर भी पटक सकते हैं? पता लगाओ। क्या तुमने लोगों को तबला या ढोल बजाते हुए सुना है? पता लगाओ कि वो किस किस तरह के ताल बजाते हैं। यह भी पूछो कि इन तालों में वो कौन से बोल कहते हैं। पृष्ठ Sankhya निन्यानवे। हम कितने बड़े हैं? अपनी नानी, अपनी माँ और अपनी उम्र का पता लगाओ और खाली स्थान भरो।
इस पृष्ठ पर एक वृत्त दिया हुआ है। उसी वृत्त में एक छोटा वृत्त है, जिसमें एक बच्ची अपनी माँ और नानी के साथ दिखाई गई है और लिखा है, हम कितने बड़े हैं। और उसके बाहर बड़े वृत्त में छह खाने दिए गए हैं और इसमें भी इन्हीं के चित्र हैं। आओ, अब इन्हें भरते हैं। एक, आज मेरी उम्र रिक्त स्थान। दो, आज मेरी माँ की उम्र रिक्त स्थान। तीन, आज मेरी नानी की उम्र रिक्त स्थान। चार, मेरे पैदा होने पर मेरी माँ की उम्र रिक्त स्थान। पाँच, मेरे पैदा होने पर मेरी नानी की उम्र रिक्त स्थान। छह, मेरी माँ के पैदा होने पर मेरी नानी की उम्र रिक्त स्थान। पहेली, इरफान की माँ उससे दुगनी उम्र की है, वो उससे 20 साल बड़ी भी है। इरफान और उसकी माँ की उम्र का अंदाज़ा लगाओ। जब से तुम्हारा जन्म हुआ, कितने बार पूरा चाँद निकला होगा? इस पृष्ठ पर अंतिम हिस्से में एक बच्चे का चित्र दिया हुआ है और साथ में आकाश में उगते चाँद का दृश्य है। पृष्ठ सौ, जन्म प्रमाण पत्र। बिंसी का जन्म प्रमाण पत्र देखो। फॉर्म नंबर पाँच, केरला सरकार, जन्म प्रमाण पत्र। ये प्रमाणित किया जाता है कि ये सूचना जन्म के मूल रिकॉर्ड से ली गई है, जो कि वर्ष 2002 के कोट्टायम पंचायत के रजिस्टर में दर्ज है। नाम बिंसी थॉमस जेकब, लिंग स्त्री, जन्म की Tareekh दो पाँच दो हज़ार दो दो मई दो हज़ार दो। जन्म स्थान कदम पूजा अस्पताल। पिता का नाम जेकब थराकन, माता का नाम लारा थॉमस। पंजीकरण की Tareekh दो पाँच दो हज़ार दो। पंजीकरण Sankhya आठ सौ पंद्रह बटा शून्य दो। इस पृष्ठ पर नीचे की तरफ़ एक दृश्य दिखाया गया है, जिसमें कुछ बच्चे दिखाए गए हैं। इसी पृष्ठ के अंतिम भाग में एक बच्चे की अलग-अलग उम्र को दिखाया गया है।
एक, दो पाँच दो हज़ार दो से पता चलता है कि बिंसी का जन्म दो रिक्त स्थान को वर्ष 2002 में हुआ था। दो, बिंसी 2 मई 2008 को कितने साल की हो जाएगी? रिक्त स्थान। तीन, वो दो हज़ार बावन में कितने साल की हो जाएगी? रिक्त स्थान। चार, वो किस तारीख को आठ साल की हो जाएगी? संख्याओं में लिखो। रिक्त स्थान। पृष्ठ Sankhya 101 पाँच, बिंसी 2 अगस्त 2002 को कितने महीने की थी? रिक्त स्थान। छह, अब बिंसी कितने साल की है? रिक्त स्थान। सात, उसके जन्म लेने के कितने महीने बाद उसका जन्म प्रमाण पत्र जारी हुआ? रिक्त स्थान। और आठ, उसके जन्म प्रमाण पत्र की पंजीकरण Sankhya क्या है? रिक्त स्थान। पता करो, तुम्हारा जन्म कब हुआ? रिक्त स्थान। अपने जन्म की तारीख को संख्याओं में लिखो। रिक्त स्थान। क्या तुम्हारे पास भी जन्म प्रमाण पत्र है? अपने बड़ों से पूछो और अपने लिए एक प्रमाण पत्र बनाओ। फॉर्म नंबर, रिक्त स्थान। रिक्त स्थान सरकार। जन्म प्रमाण पत्र। ये प्रमाणित किया जाता है कि ये सूचना जन्म के मूल रिकॉर्ड से ली गई है, जो कि रिक्त स्थान वर्ष के रिक्त स्थान के रजिस्टर में दर्ज है। नाम, रिक्त स्थान, लिंग, रिक्त स्थान, जन्म की तारीख, रिक्त स्थान, जन्म स्थान, रिक्त स्थान, पिता का नाम, रिक्त स्थान, माता का नाम, रिक्त स्थान, पंजीकरण की तारीख, रिक्त स्थान और पंजीकरण Sankhya, रिक्त स्थान। दिनांक, जारीकर्ता के हस्ताक्षर। पृष्ठ Sankhya 102। इस पृष्ठ पर 2020 का कैलेंडर दिया हुआ है। इसमें जनवरी से दिसंबर तक के महीनों के नाम हैं। कैलेंडर 2020 महीना जनवरी, दिनों की Sankhya 31। महीना फरवरी, दिनों की Sankhya 29। महीना मार्च, दिनों की Sankhya 31। अप्रैल, महीना अप्रैल, दिनों की Sankhya 30। महीना मई, दिनों की Sankhya 31।
महीना जून, दिनों की संख्या 30। महीना जुलाई, दिनों की संख्या 31। महीना अगस्त, दिनों की संख्या 31। महीना सितंबर, दिनों की संख्या 30। महीना अक्टूबर, दिनों की संख्या 31। महीना नवंबर, दिनों की संख्या 30 और महीना दिसंबर, दिनों की संख्या 31। पृष्ठ संख्या 103। कैलेंडर। चलो 2020 का कैलेंडर देखते हैं। एक साल में कितने महीने होते हैं? रिक्त स्थान। उन महीनों की सूची बनाओ जिनमें 30 दिन होते हैं। रिक्त स्थान। उन महीनों की सूची बनाओ जिनमें 31 दिन होते हैं। रिक्त स्थान। इस साल फरवरी के महीने में कितने दिन हैं? रिक्त स्थान। एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं? रिक्त स्थान। जुलाई में कितने सप्ताह हैं? रिक्त स्थान। क्या ये सभी महीनों के लिए सही है? रिक्त स्थान। कौन से महीने में तुम कक्षा तीन में आए थे? रिक्त स्थान। इस कैलेंडर में नीचे दी गई संख्याओं पर एक घेरा बनाओ। 26 जनवरी, 14 नवंबर और 31 दिसंबर। क्या इन तारीखों में कुछ खास है? खाली जगहों में ठीक-ठीक साल भरो। 2017, 2020, 2019, 2018, 2021 और 2023। पहला, दो साल पहले कौन सा साल था? रिक्त स्थान। दो, कौन से साल में तुम कक्षा दो में थे? रिक्त स्थान। तीन, कौन सा साल अगला साल होगा? रिक्त स्थान। और चार, कौन सा साल तीन साल बाद आएगा? रिक्त स्थान। शिक्षकों के लिए निर्देश। यह अध्याय छात्रों को समझने के लिए प्रोत्साहित करता है कि विभिन्न सांस्कृतिक संदर्भों से वो अपनी जिंदगी में समय के गुजरने को कैसे देखते हैं। ये आवश्यक है कि उनमें सेकंड, मिनट, घंटों, महीनों आदि का अंदाजा लगाने की क्षमता विकसित हो, बजाय इसके कि वो समय मापने की यांत्रिक प्रक्रिया में पड़ें। ये अध्याय बच्चों को कुछ मनोरंजक गतिविधियों के माध्यम से घड़ी और कैलेंडर का इस्तेमाल करना भी बताता है। शिक्षक ऐसे ही कई और अभ्यास करा सकते हैं जो संख्या पैटर्न और समरूपता से जुड़े हों। पृष्ठ 104।
कौन सा त्योहार पहले आता है? साल भर में मनाए जाने वाले कुछ त्योहार यहाँ दिए गए हैं। ये पता लगाने के लिए कि 2018 में ये त्योहार किस दिन पड़ेंगे, जरा 2018 का कैलेंडर देखो। यहाँ पर एक तालिका दी गई है, जिसके तीन भाग हैं। पहले भाग में सबसे ऊपर लिखा है त्योहार के नाम, दूसरे खाने में लिखा है Tareekh और तीसरे में लिखा है दिन। त्योहार का नाम दीपावली, Tareekh 14 नवंबर, दिन रिक्त स्थान। त्योहार का नाम पोंगल, Tareekh 15 जनवरी, दिन रिक्त स्थान। त्योहार का नाम रक्षाबंधन, Tareekh 3 अगस्त, दिन रिक्त स्थान। त्योहार का नाम गांधी जयंती, Tareekh 2 अक्टूबर, दिन रिक्त स्थान। त्योहार का नाम मिलाद उन नबी, Tareekh 30 अक्टूबर, दिन रिक्त स्थान। त्योहार का नाम ओणम, Tareekh 31 अगस्त, दिन रिक्त स्थान। त्योहार का नाम गुरु नानक जयंती, Tareekh 30 नवंबर, दिन रिक्त स्थान। त्योहार का नाम गुरु रविदास जयंती, Tareekh 9 फरवरी, दिन रिक्त स्थान। त्योहार का नाम क्रिसमस, Tareekh 25 दिसंबर, दिन रिक्त स्थान। और त्योहार का नाम बिहू, Tareekh 14 अप्रैल, दिन रिक्त स्थान। त्योहारों को उस क्रम में रखो जिस क्रम में वो साल में आते हैं। एक रिक्त स्थान, दो रिक्त स्थान, तीन रिक्त स्थान, चार रिक्त स्थान, पाँच रिक्त स्थान, छह रिक्त स्थान, सात रिक्त स्थान, आठ रिक्त स्थान, नौ रिक्त स्थान और दस रिक्त स्थान। कौन सा त्योहार साल की शुरुआत में आता है? रिक्त स्थान। कौन सा त्योहार साल के अंत में आता है? रिक्त स्थान।
पृष्ठ Sankhya 105 कैलेंडर का जादू। ये रहा फरवरी 2019 का कैलेंडर। चलो कैलेंडर पर एक चौकोर बनाते हैं और कुछ जादू देखते हैं। फरवरी 2019 यहाँ पर फरवरी 2019 का एक कैलेंडर दिया गया है और उसके सामने एक लड़की का चित्र बना है। फरवरी 2019 फरवरी 2019 के महीने में कुल 28 दिन दिखाए गए हैं। फरवरी के इस महीने में बीच में एक चौखाना दिखाया गया है, जो पीले रंग में दिखाया गया है। इनमें जो संख्याएँ लिखी हैं वो हैं पाँच, छह, सात, बारह, तेरह, चौदह, उन्नीस, बीस और इक्कीस। कुल मिलाकर यहाँ पर नौ संख्याएँ लिखी हैं। तो अब बताओ, कौन सी Sankhya इस चौखाने के बीच में है? रिक्त स्थान। तीन संख्याओं को एक रेखा बनाकर मिलाओ। यह रेखा ऐसी होनी चाहिए कि ये बीच की Sankhya से होते हुए गुजरे। इस तरह की कितनी रेखाएँ खींच सकते हो? इसी पृष्ठ के बीच वाले हिस्से में दाईं तरफ़ एक चौखाना दिया हुआ है। इस चौखाने में वही नौ संख्याएँ दर्शाई गई हैं जो फरवरी 2019 के कैलेंडर में दिखाई गई हैं। इन सभी रेखाओं पर पड़ने वाली तीन तीन संख्याओं को जोड़ो। तुमने क्या देखा? पाँच जमा तेरह जमा इक्कीस बराबर रिक्त स्थान। छह जमा तेरह जमा बीस बराबर रिक्त स्थान। उन्नीस जमा तेरह जमा सात बराबर रिक्त स्थान। बारह जमा तेरह जमा चौदह बराबर रिक्त स्थान। अब 2020 के कैलेंडर को देखो। अभी जो Maheena चल रहा है उसे भी कैलेंडर में देखो और ऐसा ही एक चौकोर अपनी कॉपी में बनाओ। क्या ये जादू फिर भी काम करता है? क्या ये जादू 10 गुणा दस संख्याओं वाले एक चार्ट पर भी काम करेगा? एक बार फिर से संख्याओं के खेल वाले अध्याय को देखो और इसकी जाँच करो। पृष्ठ Sankhya 106 कुछ और जादू। मार्च 2020 इस पृष्ठ पर मार्च 2020 का एक कैलेंडर दिया गया है, जिसमें 31 दिनों को दर्शाया गया है और इसके सामने एक बच्चे की तस्वीर है, जो कह रहा है, मैं इस खाने की पाँचों संख्याओं को एक चुटकी में जोड़ सकता हूँ। दूसरे बच्चे ने कहा, ओ, इसमें तो कुछ समय लगेगा। एक और बच्चा बोला, कुल पचासी हुए। फिर दूसरे बच्चे ने पूछा, इतनी जल्दी? लेकिन तुमने इसे किया कैसे? वही बच्चा बोला, आसान है, बस बीच वाली Sankhya को पाँच से गुणा कर दो। देखो, क्या यही जादू उन दूसरी संख्याओं के लिए भी काम करता है जिनमें पाँच संख्याएँ हैं? अगर पाँच संख्याओं से गुजरती एक तिरछी रेखा खींचें और उन संख्याओं को जोड़ें तो क्या होगा? ये जादू दिखाकर अपने परिवार के लोगों और दोस्तों को चौंका दो। क्या तुम्हें इस कैलेंडर में जादू के कुछ और पैटर्न दिख रहे हैं? पृष्ठ Sankhya 107 अगस्त 2020 के लिए कैलेंडर को पूरा करो। शनिवार एक Tareekh, रविवार रिक्त स्थान, सोमवार तीन Tareekh, मंगलवार रिक्त स्थान, बुधवार रिक्त स्थान, बृहस्पतिवार छह Tareekh, शुक्रवार रिक्त स्थान, शनिवार रिक्त स्थान, रविवार रिक्त स्थान, सोमवार रिक्त स्थान, मंगलवार रिक्त स्थान, बुधवार रिक्त स्थान, बृहस्पतिवार रिक्त स्थान, शुक्रवार रिक्त स्थान, शनिवार रिक्त स्थान, रविवार रिक्त स्थान, सोमवार रिक्त स्थान, मंगलवार 18 Tareekh, बुधवार रिक्त स्थान, बृहस्पतिवार रिक्त स्थान, शुक्रवार रिक्त स्थान, शनिवार रिक्त स्थान, रविवार रिक्त स्थान, सोमवार 24 Tareekh, मंगलवार रिक्त स्थान, बुधवार रिक्त स्थान, बृहस्पतिवार रिक्त स्थान, शुक्रवार रिक्त स्थान, शनिवार रिक्त स्थान, रविवार रिक्त स्थान और सोमवार 31 Tareekh. इतवार यानी रविवार के सभी दिन लाल रंग से रंगो। ये Maheena किस दिन समाप्त होता है? रिक्त स्थान। इस महीने में दिनों की Sankhya लिखो। रिक्त स्थान। 13 अगस्त को कौन सा दिन है? रिक्त स्थान।
महीने के दूसरे शनिवार को कौन सी Tareekh है? रिक्त स्थान। क्या 21 Tareekh को इतवार है? रिक्त स्थान। 29 Tareekh को कौन सा दिन है? इसी दिन अगले सप्ताह कौन सी Tareekh होगी? रिक्त स्थान। इस महीने में कितने बृहस्पतिवार हैं? रिक्त स्थान। पता लगाओ 2020 के कैलेंडर के किस महीने में पाँच इतवार हैं? क्या ऐसा कोई और भी दिन है जो किसी भी महीने में पाँच बार आया है? क्या एक महीने में छह इतवार हो सकते हैं? क्यों? शिक्षकों के लिए निर्देश। अभी चल रहे महीने के लिए और दूसरे अन्य महीनों के लिए ऐसे ही कुछ प्रश्न पूछें। छात्रों को कैलेंडर के ज़रिए कुछ और पैटर्न ढूँढने के लिए प्रोत्साहित करें। पृष्ठ Sankhya 108 कुसुम की ज़िंदगी का एक दिन। चलो देखते हैं कि कुसुम हर रोज क्या करती है। हर चित्र के लिए समय को लिखो। कुछ चित्रों के लिए समय लिखा हुआ है और उसमें तुम्हें घड़ी की सुइयों को बनाना है, जबकि दूसरे चित्रों के लिए घड़ी जो समय दिखा रही है, उस समय को लिखना है। पहला चित्र। कुसुम सुबह सुबह उठ जाती है। इसके सामने एक घड़ी दिखाई गई है, जिसमें छह पर छोटी सुई और बारह पर बड़ी सुई है। इसके सामने आपने इसका समय लिखना है। वो कुएँ से पानी लाती है। यहाँ पर एक घड़ी बनाई गई है, लेकिन इसमें घड़ी की सुइयाँ नहीं हैं और समय लिखा है सुबह साढ़े छह बजे। अब आपको घड़ी की सुइयाँ बनानी है और ये बताना है कि साढ़े छह बजे हैं। घर साफ़ करती है। यहाँ पर घड़ी दिखाई गई है। यहाँ पर जो घड़ी दिखाई गई है, उसमें छोटी सुई सात पर और बड़ी सुई छह पर है। अब आपने ये समय इसके सामने लिखना है। स्कूल जाती है। इसमें एक घड़ी दिखाई गई है, जिसमें घड़ी की सुइयाँ नहीं हैं और समय लिखा है आठ बजे। अब आपने घड़ी की सुइयों की सहायता से बताना है कि इसमें आठ बज रहे हैं। शिक्षकों के लिए निर्देश। इस गतिविधि को समझाने के लिए घड़ी का प्रयोग उपयोगी होगा। घड़ी में समय देखने से संबंधित कुछ क्रियाकलाप बच्चों को कक्षा में कराएँ।
पृष्ठ Sankhya 109। पिछले पृष्ठ की गतिविधि को इस पृष्ठ पर आगे बढ़ाया गया है। स्कूल में पढ़ती है। इसके आगे एक घड़ी दिखाई गई है, जिसमें 10 पर छोटी सुई और 12 पर बड़ी सुई है। अब इसके सामने आपने इसका समय लिखना है। वो स्कूल से वापस आती है। इसके सामने एक घड़ी दिखाई गई है, लेकिन इसमें घड़ी की सुइयाँ नहीं हैं और सामने समय लिखा है एक बजे दोपहर को। अब आपने घड़ी की सुइयों की सहायता से ये दिखाना है कि घड़ी में एक बजा है। अपने भाई और दादी के साथ दोपहर का खाना खाती है। इसके आगे जो घड़ी दी हुई है उसमें छोटी सुई दो पर और बड़ी सुई बारह पर है। अब आपने ये लिखना है कि इस घड़ी में क्या बजा है। अपने दोस्तों के साथ खेलती है। इसके सामने जो घड़ी दे रखी है उसमें घड़ी की सुइयाँ नहीं हैं, पर समय लिखा है शाम साढ़े पांच बजे। अब आपको घड़ी की सुइयों के द्वारा यह बताना है कि घड़ी में साढ़े पांच बज रहे हैं। वो सोने से पहले अपनी दादी से एक कहानी सुनती है। इसके सामने एक घड़ी दे रखी है जिसमें घड़ी की सुइयाँ नहीं हैं, पर समय लिखा है नौ बजे रात को। अब आपने नौ बजे का समय घड़ी की सुइयों की मदद से दिखाना है। पृष्ठ Sankhya 110। अब एक चार्ट बनाओ जिसमें तुम लिखो कि तुम सुबह से शाम तक क्या-क्या करते हो। दिन का समय शब्दों में, रिक्त स्थान, घड़ी में दिखाओ, घड़ी की सुइयों की मदद से। इस समय तुम क्या करते हो। यहां पर सुबह से शाम तक के सात कार्य आपको ऐसे दिखाने हैं जो आप सुबह से शाम तक करते हैं। प्रत्येक कार्य को पहले खाने में शब्दों में लिखना है। उसके बाद दी हुई घड़ी में सुइयों की मदद से वो समय दिखाना है और फिर यह बताना है कि तुम इस समय क्या करते हो। और इसी के साथ सातवां पाठ Samay Samay Ki Baat यहीं पर समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.